नमस्कार मैं हूँ अच्छा और आप देख रही है फिल्मी बीट आलिया भट और फिल्म ब्रभास्त की टीम लंडन रमाना हुई तो उन्होंने एरपोर्ट से एक तस्वीर पोस्ट की इस फोटो में जब रनबीर कपूर नजर नहीं आया तो लोगों ने सवाल करना शुरू कर दिया क्या है ये खबर आई आपको बताते हैं आलिया भट और रनबीर कपूर का रिष्टा अब किसी से छिपा नहीं है ये दोनों ही सितारे अपने रिलेशनशिप को हाइट करने की कोशिश भी नहीं करते अब तो ये क्यूट कपल अक्सर हैंग आउट करते नजर आते हैं लोगों को भी इन्हें साथ में देखने की आदत सी हो गई है और शायद यही वज़ा है कि जब आलिया एरपोर्ट पर अयान मुखर जी के साथ दिखाई दी तो लोग रनबीर के बारे में सवाल करते नजर आए दरसल फिल्म ब्रमास्त की शूटिंग के लिए आयान और आलिया भर टीम के साथ लंडन रवाना हुए तो उन्होंने एरपोर्ट से इंस्टा पर एक फोटो शेयर किया जिसमें पूरी टीम नजर आ रही थी इस दस्वीर में आयान जहां कैजूर लुक में नजर आए तो वहीं आलिया जीन्स टी शूर्ट के साथ ब्राइट पिंक कलर का कोट पहने नजर आई उनके साथ म्यूजिक कंपोजर प्रीतम भी थे जिससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये लोग फिल्म के सॉंग्स की शूटिंग के लिए शायद लंडन गया है ऐसे में सवाल ये उठता है रंबीर कहा है तो एरपोर्ट की इस पिंक में आलिया के लुग को कई लोगों ने प्रीज किया हलाकि कुछ लोग ये भी पूछने में पीछे नहीं रहें कि उनके साथ रंबीर क्यों ही नजर आ रही है यूजर ने कहा आरके कहा है रंबीर कपूल मिसिंग है रंबीर को साथ नहीं लाया क्या जैसे कई कमेंट्स कर रंबीर की गयर मवजूदकी के बारे में पूछा अब रनबीर सच में उनके साथ थे या नहीं, या फिर वो कहीं गय थे, या फिर वो बद में लंडन जाएंगे, इसके बारे में तो फिल हाल किसी को नहीं पता और ये चीज शायद बाद में ही पता चलेगी फिल्म ब्रंभास्त के बात करें तो पहले इस मूवी को इस साल दिसंबर में रिलीस किया जाना था हलाकि अब इसे अगले साल गर्मियों के सीजन में रिलीस किया जाएगा अयान ने एक स्टेट्मेंट जारी करते हुए रिलीस डेट आगे बढ़ाने की वज़ा बताते हुए कहा कि वी अफिक्स से जुड़ा काम दिसंबर तक पूरा करपाना संभव नहीं है जिस वज़े से तारीक को आगे बढ़ाए गया है तो कुल मिला कर रनबीर और आलिया से जुड़ी एक बहतरीन खबर कि जब नज़र नहीं आए रनबीर तो सब ने पूछा रनबीर कहा है फिलाल इस वीडियो में बस इतना ही